इस वीडियो में CSEET July 24 exam related complete information दे देंगे। अगर आपको सीएस बनना है तो सीएस के पहला लेवल को बोलते हैं सीएसडब्ल्यूटी। इसके बाद सीएसडब्ल्यूटी जब पास कर जाओगे then जाओगे सीएस एग्जीक्यूटिव में, सीएस एग्जीक्यूटिव पास कर जाओगे, इसके बाद जाओगे सीएस प्रोफेशनल। सीएसडब्ल्यूटी का एग्जाम साल में चार बार होता है। अभी आपके लिए जानकारी के लिए बता दें, जुलाई 24 का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, तो आप लोग चाहो तो सीएसडब्ल्यूटी का एग्जाम जुलाई 24 में दे सकते हो। अगर आप लोग ट्वेल्थ में अपीयरिंग हो या ट्वेल्थ पास आउट हो या ग्रेजुएशन के किसी भी लेवल में हो, आप लोग चाहो तो सीधा रजिस्ट्रेशन करके एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, सीएसडब्ल्यूटी का एग्जाम एमसीक्यू पैटर्न में होता है, चारों पेपर चारों पेपर में निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। और हाँ, सीएसडब्ल्यूटी का एग्जाम देने के लिए सिर्फ और सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना होता है और कोई भी एग्जाम फी नहीं होता है। सिर्फ एक बार रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, आराम से पढ़ाई कीजिए। और हाँ, निगेटिव मार्किंग नहीं होता, एमसीक्यू में पैटर्न में सारा पेपर होता और आपको एग्जाम देने के लिए सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप या डेस्कटॉप पे ही एग्जाम दे सकते हो। एग्जाम सेंटर जाने का जरूरत नहीं है, घर बैठे एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। लेकिन आपके पास लैपटॉप या नहीं तो डेस्कटॉप होना चाहिए, लैपटॉप पे ही एग्जाम दे सकते हैं। कान खोल करके सुन लीजिए, अपने मन से डाउट मत पूछिएगा कि मोबाइल या टैब से एग्जाम दे सकते या नहीं दे सकते, नहीं दे सकते हो। यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एमसीक्यू टेस्ट होगा। यहाँ पे आपको एग्जाम सेंटर पे जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। और हाँ, जनवरी में, जुलाई और नवंबर में साल में चार बार एग्जाम होता है। अभी जुलाई 24 के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। कैसे रजिस्ट्रेशन करना मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, रजिस्ट्रेशन फी का बात किया जाए तो दो हजार रुपया लगता है। और रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या है, जुलाई 24 सीएसडब्ल्यूटी के लिए 15 जून 2024। 15 जून तक अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन कर दोगे देन जुलाई 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। 15 जून के बाद रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा किसके लिए, नवंबर 24 के लिए, सीएसडब्ल्यूटी के लिए। तो यानी कि अगर आपको जुलाई में एग्जाम देना 15 जून तक रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, नवंबर 24 में एग्जाम देना 16 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा नवंबर 24 के लिए। रजिस्ट्रेशन फी का बात किया है तो दो हजार रुपया होता है। और हाँ, एक ही बार देना होता है, कोई भी एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करना होता। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, CSEET July 24 का Exam Date का बात किया जाए तो 6 जुलाई 2024 है। एक बार फिर से बोल रहे हैं, 6 जुलाई 2024 को एग्जाम हो रहा है। और हाँ बच्चों, ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा, अभी तो आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, इसके बाद आपका admit card, mock test, exam कैसे देना, time to time Chartered studies video बना करके आपको अपडेट करता रहेगा। तो आप लोग चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। कुछ बच्चे एग्जाम में अपीयर ही नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको सारा अपडेट नहीं मिल पाता है, तो चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और पासिंग क्राइटेरिया रूल के बारे में जान लेते हैं। चारों पेपर में आपको 40% मार्क्स चाहिए पास करने के लिए, साथ में 50% एग्रीगेट, टोटल मिला करके 50% होना चाहिए। दोनों रूल फॉलो करेगा तभी जाकर के आप CSEET के एग्जाम में पास कर सकते हो। तो I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात, आप लोग साथ में मुझसे बातें करना चाहते हो, कोई एडिशनल डाउट है तो आप सीधा मुझे मैसेज कीजिए Chartered studies के इंस्टाग्राम पे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप इंस्टाग्राम पे सर्च कर लीजिए Chartered studies. और हाँ बच्चों, रजिस्ट्रेशन कैसे करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन वाला वीडियो देख रहे होगे then ये तो क्यू एन ए समझ करके आप इग्नोर कर दीजिएगा।